तो कैसे है दोस्तों, स्वागत है आप लोग का हम लोग के इस चैनल पर। तो मैं आज आप लोग को इस वीडियो में लेकर आ गया हूँ फिर से एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो, जिस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि परमाणु संख्या क्या होता है और द्रव्यमान संख्या क्या होती है, इन दोनों के बारे में हम लोग बात करेंगे इस वीडियो में, ठीक है। तो फिर आइए फिर शुरू करते हैं हम लोग बिना किसी टाइम को हम लोग अपने वेस्ट किए हुए। तो सबसे पहले देखिए परमाणु संख्या क्या होती है। पहला परमाणु संख्या, परमाणु संख्या यानी कि atomic number. Atomic number, atomic number क्या होता है कि जितने भी किसी इलेक्ट्रॉन के, मतलब कि किसी भी परमाणु के नाभिक में जितने भी परमाणु यानी कि जितने भी धनात्मक आवेश होते हैं वो हमारे क्या कहलाते हैं, वो हमारे कहलाते हैं परमाणु संख्या। किसी भी परमाणु के नाभिक के चारों तरफ जितने धनावेश होते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग कहते हैं परमाणु संख्या बोलते हैं, ठीक है। परमाणु संख्या को ही हम लोग क्या बोल सकते हैं, प्रोटॉन संख्या। परमाणु संख्या बराबर क्या होता है, परमाणु संख्या बराबर होता है प्रोटॉनों की संख्या, प्रोटॉनों की संख्या। और इस परमाणु की संख्या को सबसे पहले खोजा किसने था, तो मोजले ने खोजा था, ठीक है। तो परमाणु क्रमांक या फिर परमाणु संख्या या फिर प्रोटॉनों की संख्या को सबसे पहले किसने खोजा था, तो मोजले, मोजले ने खोजा था, ठीक है। और याद रखेंगे कि किसी परमाणु के नाभिक के चारों तरफ जितने भी हमारे धनावेश होते हैं, जितना भी धनावेश होते हैं वो सभी क्या कहलाते हैं, हमारे परमाणु संख्या कहलाते हैं या फिर प्रोटॉनों की संख्या कहलाते हैं, ठीक है। इसके बाद से हम लोग आते हैं अपने दूसरे पे टॉपिक पे, जो होती है द्रव्यमान संख्या। इसको याद रखेंगे कि मोजले ने इसको खोजा था या फिर इसका आविष्कार किसने किया था परमाणु संख्या का, एटॉमिक नंबर का, तो मोजले ने किया था, ठीक है ना। उसके बाद से सेकेंड नंबर, सेकेंड नंबर है हम लोग का द्रव्यमान संख्या। द्रव्यमान संख्या मतलब कि एटॉमिक मास। दूसरा है द्रव्यमान संख्या। द्रव्यमान संख्या को इंग्लिश में क्या बोलते हैं हम लोग, एटॉमिक मास। तो आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों पता होना चाहिए, क्योंकि अगर इंग्लिश वाले हैं तो वो इंग्लिश रहेगा तो काम चल जाएगा, लेकिन अगर हिंदी वाले हैं आप तो आपको हिंदी और इंग्लिश जो है वो लगभग लगभग थोड़ा बहुत आना चाहिए, क्योंकि एग्ज़ाम में एटॉमिक मास के मास देकर भी क्वेश्चन पूछता है और द्रव्यमान संख्या, तो इसीलिए काफ़ी बेटर है इंग्लिश ही प्रेफर करना। और उसके बाद देखिए द्रव्यमान संख्या मतलब क्या होता है, एटॉमिक मास, ठीक। एटॉमिक मास जो है इसको हम लोग ए से प्रदर्शित करते हैं, ए से, ठीक है ना। और ये जो है किसी भी परमाणु के नाभिक में जितने भी प्रोटॉन और जितने भी न्यूट्रॉन होते हैं उन दोनों को जोड़ देते हैं तो जो बचता है हमारा क्या होता है, द्रव्यमान संख्या। तो हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं द्रव्यमान संख्या बराबर, द्रव्यमान संख्या बराबर क्या होता है, उस परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या, प्रोटॉनों की संख्या और प्लस में न्यूट्रॉनों की संख्या, न्यूट्रॉनों की संख्या। ये आपको सूत्र कभी-कभी एग्जाम में देता है, तो सूत्र जो है वो तीन प्रकार से हो सकता है इसका। तो पहला सूत्र तो ये है, दूसरा सूत्र सेम वही है, कुछ कोई अलग नहीं है। तो द्रव्यमान संख्या बराबर क्या होता है, द्रव्यमान संख्या बराबर होता है इलेक्ट्रॉनों की संख्या प्लस में न्यूट्रॉनों की संख्या। यहाँ पे क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉनों की संख्या, इलेक्ट्रॉनों की संख्या और प्लस में न्यूट्रॉनों की संख्या, सेम एज इट इज वो क्या हो जाएगा, उतर जाएगा। उसके बाद से आपका जो है तीसरा सूत्र जो है वो होता है आपका द्रव्यमान संख्या बराबर क्या होता है आपका, परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक और प्लस में न्यूट्रॉनों की संख्या, न्यूट्रॉनों की संख्या, ठीक है। तो ये तीन, तीन फॉर्मूला आपसे पूछ सकता है, क्योंकि प्रोटॉनों की संख्या के बराबर क्या होता है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या, और इलेक्ट्रॉनों की संख्या के बराबर क्या हो सकता है, परमाणु क्रमांक। कहने का मतलब ये है कि अगर हमको पता है कि कार्बन का जो है, कार्बन का परमाणु क्रमांक छः है, ठीक है, तो कार्बन का जब परमाणु क्रमांक छः है तो इसका जो परमाणु क्रमांक है, परमाणु क्रमांक छः है, तो इसका प्रोटॉन की संख्या कितनी होगी, छः होगी, और इसके इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होगी, तो छः ही होगी, ठीक है। बस सेम चीज़ें आपको परमाणु संख्या है, परमाणु संख्या बराबर क्या होता है, परमाणु संख्या बराबर इलेक्ट्रॉनों की संख्या और उतने के बराबर में ही प्रोटॉनों की संख्या, ठीक है। बस इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन में फर्क कितना होता है कि इलेक्ट्रॉन पे माइनस चार्ज होता है और इस पर प्लस चार्ज होता है, ठीक है ना। और एक चीज़ और आप देख लीजिए, जैसे कि मान लीजिए हम कार्बन है, आप याद रखेंगे, जैसे कार्बन है, कार्बन, कार्बन का है परमाणु क्रमांक छः, तो इसका द्रव्यमान संख्या कितना होता है, डायरेक्ट छः का डबल कितना होता है, बारह। और ऐसे ही हमेशा लिखा जाता है। नीचे में क्या होता है, नीचे में हमारा होता है परमाणु संख्या, किसी भी, किसी भी तत्व के जो नीचे लिखा जाता है वो होता है परमाणु संख्या, और जो ऊपर लिखा जाता है ये क्या होता है हमारा द्रव्यमान संख्या, ठीक है ना, द्रव्यमान संख्या होता है, ठीक। अब छः हो गया और ये बारह हो गया, मतलब कि नीचे जो लिखा है ये आपको अगर सिर्फ परमाणु क्रमांक पता है तो डायरेक्ट इसका डबल कर दीजिए, कितना हो जाएगा बारह जो है इसका द्रव्यमान संख्या। अब इसके न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी होगी, हमारे हमको पता है कि जो पी बराबर क्या है छः है, और जो ए बराबर है वो हमारा कितना है बारह है। न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी होगी, इस बारह में से छः को घटा देंगे तो बारह में छः घटाएंगे कितना बचेगा, छः बच जाएगा, ठीक है।
तो सीधे सीधे इजी है, किसी भी तत्व के प्रति यही कर सकते हैं। अगर वो तत्व यहाँ पे तो इवन नंबर है, मतलब कि सम संख्या है छः वाला, अगर विषम संख्या रहेगी तो क्या करेंगे, मान लीजिए कार्बन है, अब यहाँ पर हम लेते हैं नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है सात, अब ये विषम संख्या तो सात दूनी चौदह, तो इसका भी डबल करेंगे चौदह हो जाएगा, ठीक है, यानी कि इसकी द्रव्यमान संख्या चौदह है और इसका जो परमाणु संख्या वो कितना है सात है, यानी कि आ, हमको पता है प्रोटॉन बराबर सात है या फिर इसके इलेक्ट्रॉन बराबर कितना है सात है और परमाणु संख्या बराबर सात है, तो इसका जो द्रव्यमान संख्या यानी कि ए बराबर कितना हो जाएगा चौदह है, ठीक। और न्यूट्रॉनों की संख्या बराबर क्या होगा, न्यूट्रॉन की संख्या बराबर चौदह में से सात घटा देंगे कितना बच गया सात, द्रव्यमान संख्या में से द्रव्यमान संख्या में से परमाणु संख्या माइनस कर देंगे, या फिर वैसे ही देख लीजिए न्यूट्रॉन की संख्या ज्ञात करनी है तो द्रव्यमान संख्या में से प्रोटॉन की संख्या माइनस कर देंगे, न्यूट्रॉन की संख्या हमको मिल जाएगी, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग यहीं तक कंप्लीट करते हैं। बाकी आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। बाकी मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, thank you. और अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा। बाकी थैंक यू.